Hey guys, आपका एक बार फिर्ट से बहुत स्वागत है मेरे जैपैन के वीजा की वीडियो में आज की इस वीडियो में आपन जानने वाले हैं कि हम जैपैन का वीजा हम एंडियन्स कैसे एपलाई कर सकते हैं इसके अलावा जैपान का वीजा एपलाई करने के लिए कौन-कौन से important document की need है, इसके अलावा जैपान की वीजा की fees क्या है, बात करने वाले कितने time लगेंगे इस वीजा को मिलने के लिए और भी कुछ importance update आपको आज की इस वीडियो में मिलने वाला है, वीडियो शुरू करन जो स्टैंपिंग है, वो जैपान का वीजा आपको मिलता है, आपके पास्पोर्ट पे अगर वो जैपान का स्टैंपिंग होता है, तो वो आपको इन फ्यूजर बहुत सारे जगा पे help कर सकता है, जैसे की शैनेकन वीजा, UK, US या फिर ऑस्टेलिया का वीजा एपलाई करने के लिए, इसके दाबा मैं आपको ये बताता हूँ, जो भी जैपान पास्पोर्ट होल्डर है, उन्हें 170 कंट्रीज में वीजा ओन अराइवल की फैसलिटीज मिलती है, जी हां दोस्तो, 170 कंट्रीज में वो वीजा ओन अराइवल में जा सकते हैं, ये बहुत बड़ी बात है तो ये था कुछ basic information, अब अपन शुरू करते हैं, अगर टूर्जिस के purpose के लिए अगर जैपान घूमना जाना चाहते हों, तो फिर वीजा को कैसे apply कर सकते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ अपने desktop की screen पे, desktop की screen पे आप देख सकते ह मैंने एक website open की है, जिसका की नाम है VFS Global, हर बार मैं आपको इसी website से अलग अलग देश के visa को कैसे apply करना है, मैं ये बताता हूँ, तो सबसे पहले इस website का जो link है, वो मैं आपको अपने video के description में दे दूँग, आप यहां से open कर लीजेगा, फिलाल इसको आपको नीचे करना है and यहां पर आपको अपनी nationality select करनी है, मैंने किया India, मुझे जाना का है, चलो वाई, आज आपको लेकर चलते हैं, जापान, अब take me to the website, ठीक है, खुनो वाई को लो, चल ये, तो फिर यहां पर इस तरीके का आपको interface देखने को मिलेगा, इसके पहले सीध है, आपको apply for visa, start now पर क्लिक कर देना है, जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, यहां पर आपको step by step guide मिलेंगी, मैं आपको इसका एक छोटा से introduction दिखा देता हूं, सबसे पहले आपको identify करना होगा, आपको कौन सा visa type, visa type मैं बोलू तो, आप business purpose के लिए जाते हैं, आप student हैं, तो उसका अलग visa ल आपको visa application center में जाना है, अपने documentation को submit करना है, process करना है, इसके बाद अपने application को track करना है, and the last, अपने passport and visa को collect करना है, तो चलिए, शुरू करते हैं, सबसे पहले आपको ready to apply प्लिक करना है, this is applied now, एक नया tap खुल के आपके सामने, फिर इस तरीके कुछ interface में लिएगा, सबसे मैं आपको बताता हूँ, आपको attend a center पे click करना है, इसके बाद नीचे drop down करना है, आपको अपने nearest location के according है, आपको VFS के office की जो भी center है, आपको वो देख जाएगा किस दिन से किस दिन, और कितनी timing के लिए यो open रदा है, इसके according आप देख लीजेगा, जो भी आपको nearby लगे, आप वहीं की centers की bugging कीजेगा, और वहां जाके सारे processing को कीजिएगा, सबसे पहले आपन बात करते हैं, वीजा टाइप के बारे में, जैसे ही हम वीजा टाइप पे click करते हैं, यहाँ पे आपको बहुत सारे information देख जाएंगे, तो हम लोगों को apply करना है, temporary visitor visa, okay, so इसमें overview दे बाद इसमें बहुत सारे चीज़ हैं, हम इसको समझेंगे, सबसे पहले हम documentation की बारे में जानते हैं, कौन-कौन सी documentation है, जो की required है, हमें Japan का visa apply करने के लिए, यहाँ से document की list को हम कर लेते हैं, download, और यह मेरे पाच को list आ गया, मैं आपको दिखाता हूँ, सबसे पहला document जो है, वो है Japan के visa का application form, यह आपको लेके जाना है, इसको आपको black paint से सारे information को fill करना है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ, वो application कैसा होगा, उसमें कौन-कौन सी information आपको fill करनी है, second document है, वो है आपका passport, आपको अपने passport को xerox कर लेना है, उसकी front copy और back copy, इन दोनों को आपको photocopy कर ले लिए, तीसरा document जो है, वो है आपका passport size, passport size मैं आपको बता दूँ, वो आपका background होगा, वो white color का होगा, और उसकी जो size होगी, यह 2 by 2 inch की होगी, आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, 2 by 2 inch, already mention किया गया है, एक और चीज है photograph के बारे में, कि 6 months से आपकी पुरानी photo नहीं होन आप जो चाहें वो दे सकते हैं, अगर मैं आपको suggest करूँगा, इसमें आप dummy भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपका visa final हो जाता है, इसके बाद आप flight की ticket book कर सकते हैं, इसके बाद है daily itinerary और cover letter, यह document भी आपको लगानी है, यह हमारी 5 भी document, daily itinerary में आप क to करके और यह भी इसके साथ, documentation के साथ, attach कर दीजेगा, इसके अलगा मेरा जो छटा document है, यह है proof of accommodation, यानि की hotel bookings, hotel booking भी आपको लगानी पड़ेगा, इसके लिए बहुत सारे website available है, मैं आपको suggest करूँगा, one of the best booking.com से booking कर सकते हैं, इसमें payment option जो आप select कीजेगा, वो कीजेग pay at hotel का, इसके बाद जो आप यह booking कर लेंगा, यह documentation भी आप इसमें attach कर दीजेगा, यह करने के बाद इसमें कभी कभी problem कुछ यह हो जाती है, कि आपने पहले तो pay at hotel पे करके booking कर दीए, इसके बाद आपने documentation में, visa में अपने लगा दिया document को, बट उसके बाद क्या होता है, आ embassy को यह सारे documentation process हुआ, उसके बाद आपने जो hotels की booking तो उसको cancel कर दी, तो ऐसा बिलकुल मत कीज़ेगा, जब आपका visa आपके हाथ में आजाएगा, इसके बाद आप चाहें, तो आप ने hotels को change कर सकते हैं, इसके बाद जो मेरा साथवा document है, यह है proof of financial statement, इसके अंदर आपको last six month का bank statement देना होगा, और कुछ भी नहीं है, वैसे इस चीज़ पे आप काफी ध्यान दीजेगा, चुकि वो Japan में इस चीज़ को बहुत importance देते हैं, वो आपके bank के statement को बहुत ही बारिकी से उसको analyze करेंगे, और उसी के basis पे आपका जो Japan का visa है, वो decide होगा कि लगेगा कि नहीं और इसके लिए मैं आपको suggest करूँगा 2.5 लाग रुप आपके उस account में होना ही चाहिए, minimum 2 लाग तो होना ही चाहिए, 2 लाग से नीचे तो मैं मत मत रखना, मैं suggest करूँगा ऐसा तुम लोग को, इसके बाद जो मैरा artwork document ये, this is letter of invitation, इसकी कोई need नहीं है क्योंकि आपन tourist के ल इसके साथ अटेच कर देना, तो फिर ये आपके travel history हो गई, तो चली अपन ने समझ लिया कि documentation क्या है क्या लगेंगे, इसके बाद आती है photo specification, जो कि मैंने आपको बताया था, 6 months से पुरानी नहीं होनी चाहिए, 2 by 2 की होनी चाहिए, color होनी चाहिए, white background के साथ होनी चाहिए, और good quality होनी चाहिए, ये एक example है, आप इसको देख सकते हैं, चली है, एक छोड़ी है मैं आप वीजा के fees के बारे मता दू, विया कि जो fees है वो Indians के लिए 500 रुपे हैं, single entry हो या multiple entry हो, other nationals के लिए 1750 रुपे, single entry और multiple entry के लिए 3450 रुपे हैं, इसके अलबा मैं बता दू, VFS जो है वो अपनी fees अलग से लेता है, यानि आप जो जो जैपान की embassy को जो वीजा के fees के पैसे पे करेंगे, this is around 500 रुपे है, और VFS अपनी fees लेगा, वो है 650 रुपे है, आपके वीजा के documentation को process करवाने के लिए, तो total आपके जो वीजा के fee लगेगी, वो 1100 के आस पास लगेग तो within आपका, इसमें भी आपके पास दो option होते है, पहला option होता है कि आप VFS center से जाके अपने passport और visa को collect कर सकते हैं, and second option होता है कि आप इसे अपने घर पे ही deliver करवाले, तो कुछ ये ता process और documentation, visa fees, और photo specification के बारे में, अब हम बात करने वाले visa की जो application है, उस visa की application form को fill कैसे करन है, so download form पे click करना है, and visa application form, तो ये है Japan का एक official visa application form, सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने passport size photo को paste कर लेना है, size जैसा मैंने बताया था वैसा, इसे छोड़ देना है, यहाँ आपको अपनी in detail proper तरीके से mention करनी है, जैसे की surname हो गया, आपको जो passport में लिखी हुई है, same वैसा ही अपने से कुछ भी नहीं लिखना है, तो सरनीम अपना लिख दीजेगा, and middle name आप इसमें अपना fill कर दीजेगा, and इसमें अपना date of birth, place of birth, अपना sex male, female, यह select कर लेजेगा, and आपका marital status single है, married है, divorced, यह सारी चीजों को आप देख लीजेगा, इसके बाद, former या किसी, आपकी और भी देश का आपके पास relationship है, तो आप वो भी यहाँ पे लिख सकते हैं, इसके बाद आप ID number issued by your government, आप इसे भी लिख दीजेगा, इसके बाद document है, वो है passport type, diplomatic है, official है, ordinary है, यह फिर अधर है, तो ordinary ही ही होगा, इसके बाद date of issue, date of expiry, issue authority, यह सारी चीज़े आपके passport पे mention ह यह प्रपर तरीके से देख लिजेगा, purpose of visit to Japan, इसके लिए आप tourism लिख दीजेगा, यहाँ पे, चलिए, इसके बाद intended length of stay in Japan, कितने दिन के लिए आप जा रहे हैं, यह लिख दीजेगा, किस तारीक को जाएंगे, date of entry in Japan, किस तारीक को अप जापान में इंटर करेंगे, यह लिख दीजेगा, हाँ, तो फिर आप यह port of entry into Japan, यह port लिख रहा है, आप यहाँ पे अपने airport का नाम लिख सकते हैं, और name of ship और airline किस airlines आपा रहे हैं, यह mention कर दीजेगा, name and address of hotel or person with whom applicant intended to stay, इसमें आप अपना नाम लिख दीजेगा, sorry, name and address of the, हाँ, तो इसमें आप hotels का नाम, telephone number, address, यह चीजे लिख दीजेगा, date and duration of previous stage, अगर कोई है ऐसा, आप लिख दीजेगा, आप पहले Japan में घुम चुके हो, अगर नहीं, तो आप इसे छोड़ दीजेगा, और your current residential address, if you have more than one address, then please list, तो आप इसमें अपना जो आपके एक verified document में लिखा होगा आपका address, आप उसी address को यहाँ पे mention कीजेगा, telephone number, mobile, email address, और इसके अलावा आपका जो भी profession हो, occupation हो, आप इसे यहाँ पे mention कर देए, businessman हो, या फिर employee हो, और इसमें name, telephone number, address, इतनी चीजे लिखने के बाद, हम आगे बढ़ जाते हैं, आगे यहाँ पे है, उन लोगों के लिए, जो applicant minor हो, इसके crime किया है, आपको कभी एक साल की jail वगर ऐसा कुछ होई है, आप कभी Japan से deport हुए है, visa wallet किया है अपने, नहीं, किया आपने drugs वगर अगर कुछ ऐसा है, I think सब में आपको known and करना है, एक बढ़ा फिर से proper पढ़ लेना, and उसके बद अपने according आप इससे यहाँ पे fill कर देना, इस था कुछ information कि Japan के visa, जो है, उसकी form कुम कैसे fill कर सकते हैं, यह थी information regarding Japan के visa के लिए, आप कैसे Japan का visa apply कर सकते हैं, कौन-कौन सा document needed है इसके लिए, इसके अलावा visa की क्या fees थी, कैसा processing time है, किस तरीके से apply कर सकते हैं, I hope आपको यह मेरी video पसंद आई हो, अगर आप कोई मेरी video पस देते रहेंगे, तो मिलते हैं दूसरे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए, बबाए!